नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Infinix Note 40X 5G। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को परचेस किया है या अगर आप इसे परचेस करने वाले हो तो जैसे ही आप अपने फोन में सेटअप कंप्लीट करोगे उसके फौरन बाद आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी 20 सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आप अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये सभी 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। अगर आपने अपने फोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा, जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करोगे तो आपका फोन अनलॉक तो हो जाएगा, लॉक भी खुल जाएगा, लेकिन आपको एंड में करना होगा Swipe Up, तभी आप अपने फोन को यूज कर पाओगे। लेकिन अगर आप चाहो तो आप अपने फोन में Direct Face Unlock को इनेबल कर सकते हो, मतलब कि आपको एंड में Swipe Up नहीं करना होगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में, फेस अनलॉक में, और यहाँ पे है when phone unlocked, आपको इस पे टैप करना है और सेट करना है अनलॉक डायरेक्टली पे। इसके बाद जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करोगे तो आपको अब एंड में Swipe Up नहीं करना होगा, आपका फोन हो जाएगा डायरेक्ट अनलॉक। आप देख सकते हो इस तरीके से। क्या आपको पता है, अगर आप अपने फोन को लॉक करोगे लेकिन फिर भी अगर कोई चाहेगा तो आपके फोन को काफी इजीली स्विच ऑफ कर सकता है, और वो भी बिना पासवर्ड के। तो मेरा फोन लॉक है और मेरे फोन को अप कर दिया गया है स्विच ऑफ, और वो भी बिना पासवर्ड के। आप देख सकते हो इस तरीके से। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब कोई भी उसे बिना पासवर्ड के स्विच ऑफ ना कर सके तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में, और यहाँ पे नीचे है मोबाइल एंटी थेफ्ट, आपको इसे ओपन करना है। और यहाँ पे सबसे पहले है Power Off Verification, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद मान लीजिए आपने अपने फोन को लॉक किया है और कोई भी आकर आपके फोन को अगर पावर ऑफ करना चाहेगा तो पावर ऑफ नहीं कर पाएगा, उसे एंटर करना होगा आपके पासवर्ड को या फिर स्कैन करना होगा आपके फिंगरप्रिंट को, तभी आपके फोन को पावर ऑफ कर पाएगा। इस तरीके से मान लो आपने अपने फोन को लॉक किया है और कोई भी आकर आपके फोन को अगर पिन के जरिए अनलॉक करना चाहेगा और दो बार लगातार गलत पिन एंटर करेगा तो उसकी फोटो आपके फोन में क्लिक हो जाएगी, तो आप जान पाओगे कि आपके फोन को किसने अनलॉक करना चाहा था। तो एग्जाम्पल के लिए मैं अपने फोन में दो बार गलत पिन एंटर करूंगा तो जो फोटो है क्लिक हो चुकी है। तो अगर आपको इन फोटो को देखना हुआ तो आपको जाना होगा एआई गैलरी ऐप में, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे आपको शो होंगी वो फोटो। तो इस बंदे ने मेरे फोन को अनलॉक करना चाहा था, इस तरीके से आप इसे चेक कर पाओगे। तो इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सेम सेटिंग्स में और यहाँ पे ही नीचे Unlock Capture, इसे ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। आप जब भी किसी भी ऐप या वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए पासवर्ड को टाइप करते हो तो आपने गौर किया होगा पासवर्ड के कैरेक्टर कुछ मोमेंट के लिए शो करते हैं इस तरीके से। तो अगर बगल में कोई बैठा होगा तो जान पाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। तो अगर आप चाहते हो इस तरीके से पासवर्ड के कैरेक्टर शो ना करे तो आप इन्हें हाइड कर सकते हो हमेशा के लिए। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, प्राइवेसी में, नीचे है मोर का ऑप्शन, इस पर टैप कीजिए और यहाँ पे होगा शो पासवर्ड का टोगल, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद जब भी आप अपने फोन में पासवर्ड को टाइप करोगे तो आपको पासवर्ड के कैरेक्टर शो नहीं करेंगे। अब आपको यहाँ पे शो करेंगे केवल डॉट्स एंड डॉट्स, इस तरीके से आप देख सकते हो। मान लो आपका फोन लॉक है, लेकिन फिर भी अगर कोई चाहेगा तो आपके फोन में जो Control Center है उसे काफी इजीली एक्सेस कर सकता है। इतना ही नहीं, किसी भी टोगल को ऑन ऑफ कर सकता है, इस तरीके से आप देख सकते हो। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब कोई भी इसे एक्सेस ना कर सके तो आप इसे लॉक स्क्रीन पे ब्लॉक कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में और यहाँ पे है ओपन Control Center, आपको इस टॉगल को ऑफ करना है। इसके बाद मान लीजिए आपने अपने फोन को लॉक किया है और कोई भी आकर आपके फोन में जो Control Center है उसे एक्सेस करना चाहेगा तो एक्सेस नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हो जब आप अपने फोन को अनलॉक करोगे तभी आप उसे एक्सेस कर पाओगे इस तरीके से। जैसे कि आपने गौर किया होगा, जब भी आपको कोई भी आएगी नोटिफिकेशन तो उसके जो आइकन्स होंगे आपको इस तरीके से ऊपर में शो करेंगे, लेकिन ये शो करेंगे ब्लैक एंड व्हाइट में। लेकिन अगर आप चाहते हो यहाँ पे Colorful app icon शो करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको जाना है सेम सेटिंग्स में, बैक जाइए और यहाँ पे है Status Bar, इसे ओपन कीजिए। नोटिफिकेशन मेथड, इस पर टैप करके आपको सेट करना है ऐप आइकन्स पे। इसके बाद आपको शो करेंगे ऊपर में Colorful app icon, इस तरीके से आप देख सकते हो। मान लो आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है और आप चाहते हो जब भी आपके फोन में कोई भी नई नोटिफिकेशन आए तो डिस्प्ले ऑन होना चाहिए, तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे इस तरीके से। तो आपको जाना है सेम सेटिंग्स में, बैक जाइए और यहाँ पे ऊपर में लॉक स्क्रीन, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे है Wake Screen, इसे ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है और यहाँ पे सेट कीजिए मैनुअल पे। आपको अपने हिसाब से अपना कोई भी टाइम सेट करना है, जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान ये फीचर काम करेगा आपके फोन में। तो मैंने सेट किया है सुबह के पाँच से लेकर रात के ग्यारह बजे तक, तो इलेवन पी एम। और कौन कौन से ऐप्स के लिए आपको इस फीचर को ऑन करना है तो यहाँ पे है ऐप्स को चूज करने का ऑप्शन, तो आपको इस पे टैप करना है। तो जो भी ऐप्स आपके लिए जरूरी है आप उन सभी ऐप्स को यहाँ पे ऑन कर पाओगे। हालांकि आपको सभी ऐप्स को ऑन नहीं करना है। जिन किसी ऐप्स को आपने यहाँ पे ऑन किया है उसी ऐप के लिए आपके फोन में डिस्प्ले ऑन होगा। इस फोन में आपको मिलता है लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करने का शानदार फीचर, मतलब कि आप अपने क्लॉक स्टाइल को चेंज कर पाओगे, इसके कलर को, फॉन्ट को और यहाँ पे जो शॉर्टकट्स है आप उन्हें भी चेंज कर पाओगे। तो आपको अपने लॉक स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करना है, अपने फोन को अनलॉक कीजिए और यहाँ पे आपको मिलेगा लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करने का ये ऑप्शन। तो जैसे आप टाइम पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको शो करेंगे six clock style, five font style और ट्वेल्व कलर्स। तो आपको जो क्लॉक स्टाइल सेट करनी है आपको उस पर करना है सिलेक्शन इस तरीके से। फिर यहाँ पे है फॉन्ट और कलर को चेंज करने का ऑप्शन, तो आपको जो फॉन्ट अप्लाई करना है अप्लाई कीजिए, जो कलर आपको अप्लाई करना है उस पर कीजिए सिलेक्शन। फिर इसके बाद नीचे यहाँ पे है नोटिफिकेशन स्टाइल को चेंज करने का ऑप्शन, तो आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे है दो स्टाइल, लिस्ट या आइकन। तो अगर आप चाहते हो केवल आइकन शो करे तो आपको आइकन पे टैप करना है, लेकिन अगर आप चाहते हो नोटिफिकेशन डिटेल में शो करे लिस्ट व्यू में तो आपको लिस्ट पे टैप करना है।
अभी मैं फिलहाल सेट करूंगा आइकन पे। फिर यहाँ पे नीचे है दो शॉर्टकट्स, आप इन्हें भी चेंज कर पाओगे। तो मान लीजिए मुझे यहाँ पे सेट करना है कैमरा और यहाँ पे फ्लैश लाइट, तो मैं यहाँ पे किसी भी एक आइकन पे टैप करूंगा। तो यहाँ पे आपको मिलता है अलग अलग शॉर्टकट जैसे कि फ्लैश लाइट, कैमरा और डीएनडी, और यहाँ पे है कई सारे ऐप्स, आप इन्हें भी ऐड कर पाओगे शॉर्टकट में। हालांकि मैं यहाँ पे अब प्लेस करूंगा कैमरा को और यहाँ पे प्लेस करूंगा फ्लैश लाइट को। फिर आपको सेव करने के लिए करना है टिक पे टैप। तो आपने जिस तरीके से अपने लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज किया है आपको मिलेगा सेम क्लॉक स्टाइल, इस तरीके से आप देख सकते हो। इस फोन में आपको मिलता है Smart Panel का शानदार फीचर। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, Smart Panel को ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। जैसे आप इसे ऑन करोगे आपको यहाँ पे ऊपर में शो करेगी एक लाइन, जैसे आप इस लाइन पे करोगे स्वाइप आपको मिलेगा Smart Panel. तो यहाँ पे आपको शो करेंगे अलग अलग ऐप्स और शॉर्टकट्स। हालांकि आप इन्हें अपने हिसाब से कर पाओगे एडिट। तो आपको नीचे मिलेगा एडिट का ऑप्शन, इस पर टैप कीजिए। इनमें से अगर आपको किसी भी शॉर्टकट को रिमूव करना है तो आपको माइनस के साइन पे टैप करना है उसे रिमूव करने के लिए। इस तरीके से ऐड करने के लिए आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, ऐप्स और टूल्स। तो मैं यहाँ पे टूल्स को ऐड करूंगा और यहाँ पे ऐप्स को भी आप ऐड कर सकते हो इस तरीके से। डन कीजिए। तो आपने जिन ऐप्स और शॉर्टकट्स को ऐड किया है अब आपको यहाँ पे शो करेंगे Smart Panel में। तो यहाँ पे है कई सारे यूजफुल शॉर्टकट जैसे कि screenshot, screen recording, smart hub, pick proof और वन टैप में अपने फोन को लॉक करने का ऑप्शन भी है। इनमें से अगर आप किसी भी ऐप पे टैप करोगे तो ओपन होता है फ्लोटिंग विंडो में इस तरीके से। आप इसके साइज को भी चेंज कर पाओगे। आपको कॉर्नर से करना है ड्रैग इस तरीके से। ऊपर वाले डॉट्स के आइकन पे लॉन्ग टैप करके आप इसे ड्रैग कर पाओगे अलग अलग प्लेस पे इस तरीके से। और ये है क्लोज करने का बटन। इनमें से अगर आप किसी भी ऐप पे लॉन्ग टैप करके ड्रैग करोगे ऊपर या नीचे तो आप इसे ओपन कर पाओगे स्प्लिट विंडो में इस तरीके से। फिर नीचे आप किसी भी ऐप को ओपन कर पाओगे। तो हमने एक साथ दो ऐप्स को ओपन कर दिया है। आप इसके साइज को भी चेंज कर पाओगे। बीच वाले लाइन पे लॉन्ग टैप करके आपको ड्रैग करना है ऊपर या नीचे। इसे क्लोज करने के लिए स्वाइप डाउन कीजिए। आप इस फोन में यूट्यूब को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हो, मतलब कि अगर आप अपने फोन में यूट्यूब को क्लोज करोगे, अपने फोन को लॉक करोगे, डिस्प्ले को ऑफ करोगे, लेकिन फिर भी आपके फोन में यूट्यूब प्ले होता रहेगा बैकग्राउंड में। तो आपको ओपन करना है सेम सेटिंग्स को और यहाँ पे है वीडियो असिस्टेंट, आपको इसे ऑन करना है। नीचे है अवेलेबल एप्स, इसे ओपन करके आपको यहाँ पे मिलेगा विशा प्लेयर का ऑप्शन, आपको इसे ऑन करना है विशा प्लेयर को। इसके बाद आपको ओपन करना है ऐप ड्रॉर को और यहाँ पे होगा विशा प्लेयर, आपको इसे ओपन करना है। नीचे आपको मिलेगा डाउनलोड का टैब, आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है यूट्यूब। सर्च कीजिए, बॉक्स में टिक कीजिए और कीजिए गोट it. आपको यहाँ पे यूट्यूब पे टैप करना है। फिर आपको किसी भी वीडियो को प्ले करना है। फिर यहाँ पे है Smart Panel, आपको इसे ओपन करना है और यहाँ पे मिलेगा आपको प्ले इन the background का ऑप्शन, आपको इस पे टैप करना है। तो आप देख सकते हो मैंने अपने फोन में यूट्यूब को क्लोज कर दिया है, अपने फोन को लॉक कर दिया है, डिस्प्ले को ऑफ कर दिया, लेकिन फिर भी मेरे फोन में यूट्यूब प्ले हो रहा है बैकग्राउंड में।
Side.
इसे टर्न ऑफ करने के लिए इसे क्लोज कीजिए। अब ये बैकग्राउंड में प्ले नहीं होगा। आप अपने फोन में बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए व्हाट्सएप के डिलीट किए गए मैसेज को काफी आसानी से रीड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको ओपन करना है सेम सेटिंग्स को, बैक जाइए और यहाँ पे होगा नीचे सोशल असिस्टेंट, आपको इसे ऑन करना है। नीचे है मोर फीचर्स, इसे ओपन करके आपको पिक मोड को ओपन करना है और यहाँ पे करना है इनेबल। ऊपर में है पिक मोड, इस टॉगल को ऑन कीजिए। इसके बाद मान लीजिए व्हाट्सएप में इस कॉन्टैक्ट ने मैसेज को डिलीट किया है, लेकिन मुझे नहीं पता ये मैसेज क्या थे। तो अगर आपको भी इस तरीके से डिलीट किए गए मैसेज को रीड करना हुआ तो आपको जाना होगा सेम सेटिंग्स में और यहाँ पे आपको मिलेगा वो कॉन्टैक्ट का नाम। तो अगर आप उस पर टैप करोगे तो यहाँ पे आपको शो करेंगे वो सभी मैसेज जो उसने डिलीट किए हैं। आप टाइम के साथ यहाँ पे इस तरीके से रीड कर पाओगे। इस फोन में आपको मिलता है स्मार्ट टच का शानदार फीचर, मतलब कि आप अपने फोटो में या किसी भी पेज में जो भी टेक्स्ट होते हैं उसे काफी इजीली कॉपी कर पाओगे या आप उसे ट्रांसलेट भी कर पाओगे अपने अलग अलग लैंग्वेज में। मान लो आपको इस फोटो में जो टेक्स्ट है उसे कॉपी करना है तो आपको इस फोटो को ओपन करना है, दो फिंगर से करिए लॉन्ग टैप, आपको मिलेगा स्मार्ट टच का एनिमेशन और यहाँ पे सभी टेक्स्ट को किया जाएगा इस तरीके से हाईलाइट। आपको करना है फुल टेक्स्ट मोड पे टैप और यहाँ पे जो भी टेक्स्ट आपको शो करेंगे फोटो में आपको यहाँ पे शो करेंगे। अगर आप चाहते हो सभी को कॉपी करना तो कॉपी पे टैप कीजिए। अगर आप चाहते हो पर्टिकुलर पोर्शन को ही कॉपी करना तो आपको लॉन्ग टैप करके करना है सिलेक्शन। इस तरीके से जो पोर्शन आप करोगे सिलेक्ट वही पोर्शन आप कर पाओगे कॉपी। फिर आप इसे यहाँ से डायरेक्टली शेयर कर पाओगे और यहाँ से इसे ट्रांसलेट भी कर पाओगे। तो आपको इस पर टैप करना है। मान लीजिए मुझे यहाँ पे इसे करना है हिंदी में तो आपको लैंग्वेज को सेट करना है हिंदी पे। तो मैंने इसे हिंदी पे सेट कर दिया है। अब आपको यहाँ पे शो करेगा हिंदी में अनुवाद, आप देख सकते हो। लेकिन अगर आपको केवल जो टेक्स्ट है उसे ही कॉपी करना है तो यहाँ पे आपको मिलेगा फोटो के नीचे टी का आइकन, आपको उस पर टैप करना है। आपके फोटो में जो भी टेक्स्ट होगा उसे किया जाएगा हाईलाइट और आप लॉन्ग टैप करके फिर उसे कर पाओगे सिलेक्ट इस तरीके से। इस फीचर को इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में और यहाँ पे ऊपर में लिखा होगा एक्सप्लोर, आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पे है स्मार्ट टच, इसे ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। इस फोन में आपको मिलता है स्मार्ट हब का शानदार फीचर, मतलब कि आप अपने किसी भी फोटो, डॉक्यूमेंट, टेक्स्ट या किसी भी फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप करके सेव कर पाओगे स्मार्ट हब में और फिर आप उन कंटेंट को किसी भी ऐप में ड्रैग एंड ड्रॉप करके काफी आसानी से पेस्ट कर पाओगे। तो मान लीजिए आपको किसी फोटो को शेयर करना है जीमेल में तो उसे शेयर करना काफी आसान हो जाएगा। तो आपको फोटो को ओपन करना है, फोटो को कीजिए सिलेक्ट, लॉन्ग टैप कीजिए, ड्रैग जैसे करोगे आपको नीचे यहाँ पे शो होगा ड्रैग here का ऑप्शन, आपको इसमें करना है इसे रिलीज। तो जो फोटो है स्मार्ट हब में पेस्ट हो चुकी है। इसके अलावा मान लीजिए जो टेक्स्ट है उसे भी सेव करना है स्मार्ट हब में, तो आपको जो टेक्स्ट है उसे करना है लॉन्ग टैप करके सिलेक्ट और फिर आपको करना है उसे ड्रैग इस तरीके से स्मार्ट हब में। और आपने जो भी सेव किया आपको शो करेगा स्मार्ट हब में, आपको इस पर टैप करना ये हो जाएगा एक्सपांड इस तरीके से। तो यहाँ पे है टेक्स्ट और फोटोज। तो मान लीजिए मुझे दो फोटो को करना है जीमेल में शेयर, तो मैं इन्हें करूंगा लॉन्ग टैप करके सिलेक्ट, लॉन्ग टैप कीजिए, ड्रैग कीजिए, जीमेल को ओपन कीजिए, कंपोज कीजिए और फिर आपको इसे करना है यहाँ पे अटैच। तो आप देख सकते हो मैंने दो फोटो को यहाँ पे कर दिया है पेस्ट जीमेल में। सेम तरीके से मान लीजिए आपको जो टेक्स्ट है उसे करना है व्हाट्सएप में पेस्ट, तो आप ऐसा भी कर पाओगे। आपको टेक्स्ट को लॉन्ग टैप करना है, ड्रैग करना है, व्हाट्सएप को ओपन कीजिए, पेस्ट कीजिए, सेंड कीजिए।
इसे मिनिमाइज करने के लिए आपको इस आइकन पे टैप करना है। हालांकि आप इसे अपने हिसाब से कहीं पे भी प्लेस कर पाओगे। आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है, ड्रैग करना है अलग अलग प्लेस पे अपने हिसाब से। अगर आपको लगता है कि आपने जो भी टेक्स्ट कॉपी किया था या जो भी फोटो आपने सेव की थी उसका काम हो चुका है तो आप इसे रिमूव कर पाओगे। आपको इस पर लॉन्ग टैप करना है, ड्रैग करना है बिन के आइकन में, क्लियर कीजिए। स्मार्ट हब के फीचर को ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, और यहाँ पे है स्मार्ट हब। आपको इसे ओपन करके इस टॉगल को ऑन करना है। कई बार होता है कि हम अपने फोन को चार्ज पे प्लग इन करते बाद में भूल जाते हैं कि हमने अपने फोन को चार्ज पे प्लग इन किया था, और ऐसे में हमारा फोन कई घंटों के लिए चार्जिंग में लगा रहता है और इससे आपके फोन के बैटरी हेल्थ पे बुरा असर पड़ सकता है। इसीलिए इस फोन में दिया गया है Charging Completion Tone का फीचर, मतलब कि जब भी आपका फोन फुल्ली चार्ज हो जाएगा तब आपके फोन में बजेगा एक बीप साउंड, मतलब कि आप अपने फोन को देखे बिना जान पाओगे कि आपका फोन फुल्ली चार्ज हो चुका है। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, बैटरी एंड पावर सेविंग में, और यहाँ पे है बैटरी सेटिंग्स, इसे ओपन कीजिए और ये है Charging Completion Tone, इसे आपको ऑन करना है। इस फोन में आपको मिलता है ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का शानदार फीचर, और वो भी बिना किसी अनाउंसमेंट के, मतलब कि रिसीवर को पता चले बिना आप उसके सभी कॉल्स को रिकॉर्ड कर पाओगे और वो भी ऑटोमेटिकली। तो आपको ओपन करना है इस फोन ऐप को। ऊपर में गियर का आइकन, आपको उस पर टैप करना है और यहाँ पे है Auto Record Calls, आपको इसे ऑन करना है। तो जब भी आप कोई भी कॉल करोगे आपके जो कॉल्स होंगे इस तरीके से हो जाएंगे ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड, आप देख सकते हो। और आपके सभी कॉल रिकॉर्डिंग को चेक करने के लिए आपको जाना होगा फाइल्स ऐप में। तो फाइल्स ऐप को ओपन कीजिए, ब्राउज पे टैप कीजिए, my phone, music, phone record पे लॉन्ग टैप कीजिए और आपको इसे करना है ऐड टू फेवरेट, फेवरेट्स पे टैप कीजिए, बैक जाइए और यहाँ पे आपको होम पेज पे मिलेगा ये ऑप्शन फेवरेट्स का, इस पे टैप करके आप यहाँ पे चेक कर पाओगे अपने कॉल रिकॉर्ड्स को। तो जो भी आपने रिकॉर्ड किए होंगे उसका नंबर आपको यहाँ पे शो करेगा। आप इस पे टैप करके उसके कॉल रिकॉर्डिंग को यहाँ पे चेक कर पाओगे। टैप करके आप इसे प्ले कर पाओगे इस तरीके से, और लॉन्ग टैप करके आप इसे कर पाओगे कॉपी, शेयर, रीनेम या फिर डिलीट। इस फोन में आपको मिलता है डबल टैप टू लॉक और डबल टैप टू ऑन का फीचर। अगर आप भी अपने फोन में इस फीचर को इनेबल करना चाहते हो तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिस्टम में, एक्शंस एंड जेस्चर में, और यहाँ पे है टैपिंग वेक, आपको इसे ओपन करना है और इस टॉगल को ऑन करना है। मान लो आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है, ऐसे में अगर आप चाहते हो जल्दी से आपके फोन में कैमरा या टॉर्च को लॉन्च करना तो आपको इनेबल करना है दो जेस्चर्स। तो आपको जाना है सेम सेटिंग्स में, बैक जाइए और यहाँ पे है ऊपर में क्विक स्टार्ट, इसे ओपन कीजिए। आपको इस टॉगल को ऑन करना है और यहाँ पे है कैमरा, इसे ऑन कीजिए। नीचे है ओ का ऑप्शन, इस पे नन पे टैप कीजिए, टॉगल, और यहाँ पे सेट कीजिए फ्लैश लाइट। इसके बाद मान लीजिए आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है, ऐसे में अगर आप अपने फोन में कैमरा को लॉन्च करना चाहते हो तो आपको ड्रॉ करना होगा सी, आपके फोन में कैमरा ओपन हो जाएगा। टॉर्च को लॉन्च करने के लिए आपको ड्रॉ करना होगा ओ, आपके फोन में टॉर्च ऑन हो जाएगा।
टॉर्च को ऑफ करने के लिए आपको फिर से ड्रॉ करना है ओ, आपके फोन में टॉर्च ऑफ हो जाएगा। इस फोन में आपको मिलता है Three Fingers Screenshot का शानदार फीचर, लेकिन इसे बाय डिफॉल्ट ऑफ किया गया है। तो अगर आप चाहते हो इसे ऑन करना तो आपको जाना होगा सेम सेटिंग्स में, बैक जाइए, फिर से बैक जाइए और यहाँ पे है स्क्रीनशॉट, इसे ओपन कीजिए और आपको यहाँ पे दोनों ऑप्शंस को ऑन करना है, दोनों को नीचे ऑफ कीजिए। अब जब भी आप करोगे थ्री फिंगर से स्वाइप डाउन, आप अपने फोन में कर पाओगे स्क्रीनशॉट को कैप्चर इस तरीके से। और आप अपने फोन में अलग अलग शेप में पार्शियल स्क्रीनशॉट भी क्लिक कर पाओगे। तो आपको थ्री फिंगर से करना होगा touch and hold, long tap कीजिए, आपको नीचे मिलेंगे तीन अलग अलग ऑप्शंस। यह स्क्वायर रेक्टेंगल के लिए, ओवल और सर्कल के लिए, और यह फ्री फॉर्म, मतलब कि आप किसी भी शेप में स्क्रीनशॉट को कैप्चर कर पाओगे इस तरीके से। सेव कीजिए, तो आपने जो शेप में इसे किया है सेव, उसी शेप में आपको शो होगी ये स्क्रीनशॉट, आप देख सकते हो इस तरीके से। इस फोन में आपको मिलता है AI wallpaper generator का शानदार फीचर, मतलब कि आप जो भी टाइप करोगे उसके हिसाब से आपको मिलेंगे अलग अलग वॉलपेपर। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, पर्सनलाइजेशन में, और यहाँ पे है AI wallpaper generator, इसे ओपन कीजिए। तो यहाँ पे आपको अपना कोई भी डिस्क्रिप्शन टाइप करना है और आपके टेक्स्ट के हिसाब से आपको मिलेंगे अलग अलग वॉलपेपर, जैसे कि यहाँ पे अलग अलग style, intelligent, photographic, movie, ACGN, game, surreal और साइबर पंक। तो मान लीजिए मुझे यहाँ पे टाइप करना है एलियंस विद रोबोट्स, फिर आपको करना है स्टाइल को सिलेक्ट और कीजिए जनरेट। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको शो होंगे वॉलपेपर, आप इसे कर सकते हो सेव, डिलीट या फिर सेट एज वॉलपेपर। अगर आपको स्टाइल को चेंज करना है तो बैक जाइए, आप स्टाइल को चेंज कर पाओगे। तो मैंने यहाँ पे मान लीजिए कर लिया है साइबर पंक और कीजिए जनरेट। तो अब आपको मिलेगा इस तरीके से ये वॉलपेपर। अगर आपको इसे करना है सेट तो कीजिए सेट एज वॉलपेपर। तो अगर आप जाओगे होम पेज पे तो यहाँ पे वॉलपेपर सेट हो चुका है, आप देख सकते हो इस तरीके से। होम पेज पे अगर आप करोगे स्लाइड डाउन तो आपको मिलेगा ये सर्च का ऑप्शन। हालांकि मैं चाहता हूं जब भी मैं अपने होम पेज पे स्लाइड डाउन करूं तो मुझे Control Center शो करे, तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, नीचे आपको शो होगा सेटिंग्स का ऑप्शन, इसे ओपन कीजिए, जेस्चर्स, और यहाँ पे है स्लाइड डाउन, इस पर टैप करके आपको सेट करना है नोटिफिकेशन बार पे। इसके बाद जब भी आप अपने होम पेज पे करोगे स्लाइड डाउन तो आपको मिलेगा ये Control Center, आपको करना है स्वाइप, तो कीजिए स्लाइड डाउन और कीजिए स्वाइप। अब आपको सर्च का ऑप्शन शो नहीं करेगा। दोस्तों तो ये थी वो 20 सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके Infinix Note 40X 5G में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो, आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।